हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? I am Kumar Madhukar और आप देख रहे हैं kmlearning channel. आज मैं अपने इस चैनल के अंतर्गत आप लोगों को जो मैं क्वेश्चन पुटअप करता हूं उसी का एक क्वेश्चन पिकअप करके आपके सामने डिस्कस करने वाला हूं। आप लोगों ने देखा होगा कि मेरा WeDeserve Telegram channel के अंतर्गत मैं जो आप लोगों के जी में BPSC के Mains के पॉइंट ऑफ व्यू से 66 जो भी लोग Mains की तैयारी कर रहे हैं उनको उनके लिए ये ग्रुप बनाया हूँ मैं Telegram Channel पे। अगर आप लोग सीरियस हैं, serious candidate can join the discussion, जहाँ पे मैं Mains का क्वेश्चन प्रतिदिन हर रोज़ देता हूँ और आप लोगों का आंसर आता है उसे उस पर फीडबैक देता हूँ और ऊपर से साथ में आप लोगों को सजेस्ट करता हूँ कि किस तरह से कैसे आंसर को इम्प्रूव किया जा सके। तो इसी में मैंने एक क्वेश्चन पूछा था Significance ऑफ Preamble के बारे में। चलिए मैं उसी के आंसर का सब लोगों का क्या क्या आंसर था, तो देखिए क्वेश्चन ये था कि preamble is the significant part of Indian constitution. Preamble, right, आपने पढ़ा है ना, ये क्वेश्चन होगा। Preamble is the significant part, एक मिनट में हाईलाइट कर देता हूँ, यहाँ पे देखिए, है ना, ये देखिए, is it visible? ओह, मेरा pen pen tab is not running, yes now it is okay, ठीक है। Preamble is a significant part of Indian Constitution. Discuss it along with its amendability. Spelling थोड़ा सा हो गया, amendability, correct, amenability नहीं, amendability, correct. So बहुत सारे लोगों का आंसर आया, काफ़ी लोगों का आंसर अच्छा भी रहा, और कुछ लोगों ने Preamble के Significance के बारे में ना लिख के Significance के बजाय फीचर्स के बारे में लिख दिया। तो गाइज मैं आप लोगों को हमेशा बार बार एम्फेसाइज करता हूँ, बार बार बोलता भी हूँ कि please do not write a different thing in comparison to the demand of the question. जब भी आप यहाँ पे क्वेश्चन में देखिएगा डिमांड क्या है, Significance है ना, Significance की बात हो रही है। It means कि आपको इसके फीचर्स के बारे में नहीं बताना है, Significance के बारे में बताना है और उसी को डिस्कस करना है, और साथ में इसके अमेंडेबिलिटी मतलब अमेंडमेंट हो सकता है या नहीं, या क्या है इसमें। तो सबसे पहले मैं ये ऐसा ही आपके सामने रखा हूं Preamble. यहाँ पे देखिए क्या लिखा, we the people of India, right, कुछ लोगों ने इस चीज़ की चर्चा यहाँ पे बताया है कि भाई Preamble जो है सोर्स ऑफ पावर है, Preamble जो है नेचर ऑफ पावर के बारे में, नेचर ऑफ स्टेट के बारे में बोलता है, Preamble जो है फिलोसफी की बात करता है, Preamble जो है ऑब्जेक्टिविटी की बात करता है। Preamble पहले, पहला पार्ट ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन है लेकिन इसे बाद में पास किया गया था। But do you think that we are asking या question is asking about the Preamble? Not at all. Here question is not about Preamble. Here the question is on the significance of the Preamble. So because of that you have to emphasize on the significance, on the importance of the Preamble, why and how and when Preamble becomes important and Preamble is important, correct? तो यहाँ पे ये देखिए Preamble में क्या क्या लिखा हुआ, people of India, socialist, secular, democratic republic, ये सब आपने पढ़ा है, सॉवरेन, करेक्ट। यहाँ पे जस्टिस, लिबर्टी, इक्वालिटी, फ्रेटर्निटी को इंश्योर करने की बात हो रही है। अब कुछ लोगों ने अपने Mains में आंसर में ये भी लिखा है कि भाई इसमें Preamble में ये भी दिया गया है कि twenty sixth day of November 1949 को ये अडॉप्ट किया गया। Why? This is, this is the significance? Not at all. ये Significance नहीं है। जब आपका इंपॉर्टेंस किसी रेस्पेक्ट में बताया जाए तो ये चीज़ आप कब पैदा हुए थे ये इंपॉर्टेंट नहीं होता है, इंपॉर्टेंट होता है कि आप कौन सा रोल प्ले करते हैं, करेक्ट। तो ये चीज़, तो यहाँ पे देखिएगा जब Significance की बात करेंगे तो यहाँ पे पीपल ऑफ इंडिया, राइट, फिर sovereign, socialist, secular, democratic republic है, इसमें छोटे छोटे डिफिनीशन की जरूरत होती है। अब यहाँ पे justice, liberty, equality and fraternity का डिटेल में लिखने की जरूरत नहीं है, सिर्फ terminology is sufficient. Let, let see हम कैसे लिखे हैं, आपको मैं थोड़ा सा आइडिया देता हूँ। देखिए, in our democratic and quasi federal setup, हमारा क्वेसी फेडरल है, डेमोक्रेटिक सेटअप है, Preamble which starts with we the people of India. अब यहाँ पे Significance क्या है? Significance अपने आप में ये बता रहा है कि Preamble जो है सोर्स ऑफ पावर की बात कर रहा है, हमारा डेमोक्रेटिक सेटअप है, क्वेसी फेडरल है, तो वहाँ पे पीपल ऑफ इंडिया जो होते हैं यही मेन सोर्स पावर है, मतलब हम ही लोग शासन करते हैं और हम ही लोग शासित भी होते हैं। तो ये हमारा इंपॉर्टेंस बता रहा है Preamble का। जो Preamble, Preamble जो है पहले ही ये डिफाइन कर रहा है कि हमारा आने वाला कॉन्स्टिट्यूशन कैसा होगा, क्योंकि हम लोग क्या बोलते हैं, Preamble is the mirror to the constitution, Preamble is the key note of the constitution, correct. So itself shows the actual importance of Preamble, we the people of India, कि भाई पहले ही बता रहा है कि भाई Preamble पहले लाइन में बोल चुका है कि भाई हमारा पूरा कॉन्स्टिट्यूशन जो है we the people of India से ही एसोसिएटेड होगा।
इसी में आप देखिएगा फ्रेटर्निटी की बात होती है, जस्टिस की बात होती है, लिबर्टी की बात होती है, everything is to be establish and to be secure, to be maintained by the state government, correct. When we go through the preamble thoroughly, it delineates, क्या बताता है, overall feature of the constitution. ये है हमारा Significance की बात कि भाई ये हमारा Preamble इतना सिग्निफिकेंट है कि अगर हम Preamble को एक बार रीड आउट करके रीड आउट कर लेते हैं और उसके मीनिंग्स को समझने की कोशिश करते हैं, then we get the exact information of our constitution, कि हमारा कॉन्स्टिट्यूशन क्या कहता है। तो ये हुआ ना Significance. It set the goal of our government, government का गोल सेट करता है, not only in respect to justice, liberty. अब देखिए हाँ ये भी चर्चा कर दिया, justice, liberty, equality and fraternity, but also its own nature, जिसके बारे में आप लोगों ने, काफी लोगों ने लिखा भी है, क्या है, sovereign, socialist, secular, democratic republic. तो ये इंपॉर्टेंस क्या बता रहा है, Preamble कितना इंपॉर्टेंट है भाई, कि ये नेचर ऑफ गवर्नमेंट के बारे में, देखिए आप लोगों ने लिखा भी है कि नेचर, नेचर ऑफ स्टेट की बात करता है, सोर्स ऑफ पावर की बात करता है, ऑब्जेक्टिव की बात करता है, लेकिन you have to make it connected, connected बनाना है, correct. As we know preamble express the philosophy. आप जो बोलते हैं कि Preamble जो है फिलोसफी है, तो दिस इज द फीचर। लेकिन जब हम लिखते हैं as we know preamble express the philosophy, आप ही के टर्मिनोलॉजी को मैं यूज कर रहा हूं यहाँ पे आंसर में, preamble express the philosophy of the constitution और preamble is the key to the constitution. देखिए ये सारे लाइन आप लोग क्यों हाईलाइट करते हैं कि शायद एग्जामिनर को अच्छा लगे, नहीं, जब तक कनेक्टेड नहीं रहेगा क्वेश्चन के डिमांड के अनुसार तब तक आप किसी भी तरह के कोटेशन को डाल दीजिए, लाइन को डाल दीजिए, it will not be important one. It means that the preamble is very much significant. अब देखिए आपके ही कोटेशन को मैंने नोट किया, आप लोग सिर्फ इतना लिख देते दो लाइन में कि फिलोसफी ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन है, की टू द कॉन्स्टिट्यूशन है, लेकिन अगर ऐसे आप लिखते हैं तो it will be just like a features. लेकिन हम क्या बोलते हैं, it means that the preamble is very much significant in Indian constitution because various terms and various things and various quotation और statements are being used for preamble. It can also said so that though it is the first part of the constitution, yet it was passed last. आप लोगों ने लिखा है ना कि बहुत लोगों ने सिंगल एक पॉइंट बनाया है, it is the first part of the constitution yet it was first the last in our constitution assembly, आप लोगों ने लिखा है, but that was feature, the way you wrote is a feature not the significance. लेकिन यहाँ पे क्या लिखा है, so as to keep it in conformity of the other provision of the constitution. ये Significance है कि इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के प्रोविजंस के साथ कंफॉर्मिटी एंड यूनिफॉर्मिटी के साथ में लाने के लिए इसे बाद में पास किया गया है। मीन्स कि इसे इतना इंपॉर्टेंस दिया गया है कि सारे प्रोविजन को ध्यान में रखते हुए Preamble को बनाया गया, जो कि आप लोग जानते हैं कि ऑब्जेक्टिव रिजोल्यूशन जो जवाहरलाल नेहरू के द्वारा प्रेजेंट किया गया था थर्टीन दिसंबर को, सिमिलरली वही चीज़ को यहाँ मॉडिफाइड वर्जन में Preamble में कन्वर्ट कर दिया गया।
तो इसके Significance की बात हो रही है कि लास्ट में पास होने के होता है ना, last but not the least, similarly last but not the least, in fact the most one most important part of the constitution. तो ये देखिए यहाँ इंट्रोडक्शन शुरू कीजिए। अब यहाँ पे एक चीज़ और मैं ऐड करूँगा कि आप लोगों ने, बहुत लोगों ने लिखा भी है इनफैक्ट, कि जैसे मैंने बताया कि बहुत लोगों ने बोला नेचर ऑफ स्टेट की बात करता है, करेक्ट, तो सॉवरेन सोशलिस्ट सेकुलर की बात करता है, सॉवरेन सोशलिस्ट सेकुलर डेमोक्रेटिक। अब यहाँ पे अब मैंने नहीं लिखा है बट कुछ लोगों ने इसके ऊपर डिटेल में लिखा है कि सॉवरेन किसको कहते हैं, सोशलिस्ट किसको कहते हैं, सेकुलर किसको कहते हैं, डेमोक्रेटिक किसको कहते हैं, रिपब्लिक किसको कहते हैं। But please mind it, control your writing here, क्योंकि यहाँ पे आपको सॉवरेन के वन लाइन में डिफाइन डिफिनीशन देना है। सोशलिस्ट को सॉवरेन में वन लाइन में डिफाइन कीजिए कि भाई सॉवरेन मतलब होता है कि उसके ऊपर कोई किसी का पावर नहीं हो सकता है, right, no one is above the state and state is not bound to follow the international rule and regulation whatever या डायरेक्शन। सिमिलरली सोशलिस्ट को एक लाइन में डिफाइन कीजिए, सेकुलर को एक लाइन में डिफाइन कीजिए, डेमोक्रेटिक को एक लाइन में डिफाइन कीजिए, और रिपब्लिक को। मतलब क्या हुआ कि हर एक टर्म को एक एक लाइन में डिफाइन कर दीजिए और ये फीचर के साथ साथ Significance की बात हो जाएगी कि भाई preamble बोलता है कि सॉवरेन सोशलिस्ट क्यों बोलता है भाई, क्योंकि हमारा कंट्री इसी तर्ज पे, इसी कॉन्सेप्ट पे या इसी फिलॉसफी पे रन कर रहा है, इसलिए preamble यहाँ पे इंपॉर्टेंट हो जाता है। अदरवाइज आप देखिएगा जैसे सेकुलर टर्म ही है, do you get such kind of term anywhere in constitution? लेकिन इससे रिलेटेड प्रोविजंस है, करेक्ट, इससे रिलेटेड प्रोविजन। एक क्वेश्चन था मेरा Mains में इसी से रिलेटेड कि भाई preamble जो है एम्बॉडीज द फिलोसफी ऑफ या concept of sovereign socialist secular democratic republic, correct. एक क्वेश्चन और है जिसमें से आपको ये डील करना है कि what are the provisions given in our Indian constitution which ensures the secularism given in the philosophy and given in preamble, correct. तो अब यहाँ पे सेकुलर, तब हम सेकुलर को और वेल डिफाइन करेंगे, उसके प्रोविजंस की बात करेंगे। फंडामेंटल राइट्स में 14, 15, 16 ये सब है, 25 से लेकर 30 तक जो है वो भी डिस्कस करेंगे। फिर आर्टिकल 325 जो दिया गया है या आर्टिकल 15 1A में जो फंडामेंटल ड्यूटीज़ में ऐड किया गया कुछ। अब ये सारे चीज़ को जब आप मेंशन करेंगे तब सेकुलरिज्म को आप हाईलाइट कर रहे हैं, तब जाके उस क्वेश्चन का आंसर होता है। सिमिलरली ये इस तरह से आप इंट्रोडक्शन जब शुरू करेंगे तो इट विल बी बॉम्बार्डिंग कि भाई कम शब्दों में अधिक से अधिक। अब यहाँ पे देखिएगा जैसे फिलॉसफी की बात करते हैं तो अब मैं बार बार बोलता हूँ कि आप अपने आंसर में फ्लो चार्ट डालिए। मैं इस पर अभी इस पॉइंट पे नहीं आ रहा हूँ, मैं सिर्फ इसी पॉइंट पे आ रहा हूँ, करेक्ट। तो मैं आपको बता देता हूँ कि इस पॉइंट के बाद आप क्या कीजिए कि जैसे preamble बोलता है तो यहाँ पे preamble के preamble लिख के Significance किस रेस्पेक्ट में भाई, तो आप लिख दीजिए यहाँ सॉवरेन, यहाँ लिख दीजिए सोशलिस्ट, यहाँ लिख दीजिए सेकुलर, इस तरह से सेकुलर, फिर डेमोक्रेटिक, फिर रिपब्लिक। अब आप ये बोलेंगे कि ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूँ, इसका रीज़न ये है कि बहुत सारे लोगों का कहना है कि भाई यहाँ पे डायग्राम फ्लो चार्ट कैसे बनाऊँ। डोंट यू थिंक दैट कि ये अपने आप में एक फ्लो चार्ट बन गया है, है ना। तो ये इस तरह के फ्लो चार्ट बनाने से क्या फ़ायदा होता है कि मोनो मोनोटोनस जो हो जाता है आपका आंसर, कि लगातार जैसे आप यहाँ पे देख रहे होंगे कि ये पूरा का पूरा पैरा में है या बुलेट फॉर्मेट में, तो हम ऐसे लग रहा है कि रनिंग टेक्स्ट है। It it becomes boring, it becomes monotonous, और ऐसे में एग्जामिनर जो है फ्रस्ट्रेट होते हैं। वो ऐसे में इमीडिएटली यहाँ पे जो आप लिखना चाह रहे हैं आगे उसको फिर से ऐसे ऐसे करके फ्लो चार्ट में कन्वर्ट कर दीजिए। अब बोलेगा कि हर जगह फ्लो चार्ट बन सकता है क्या? Of course, but it needs your innovation. आप अपने इनोवेटिव आइडिया से काफ़ी लोगों का मैंने आंसर देखा है। देखिए कुछ लोगों का जैसे कि एक राज सिंह है, निकिता है, रचना है, अनामिका है, मृगंक है और प्रीति है, इन सब लोगों का आंसर बहुत ही फैंटास्टिक आया है और डायग्रामेटिकल है। जैसे प्रीति को डायग्राम डालना है, ठीक है, अनामिका डायग्राम डालना जानती है, पिछले साल से भी मेंस में लिखी थी, और Mrigank also knows how to put the diagram. Raj Singh has also written very nicely, but ये छूट चुका है, डायग्राम नहीं डाला गया प्रॉपरली कुछ आंसर्स में। तो आप डायग्राम को डालने की कोशिश कीजिए। अब उसी चीज़ को आगे बढ़ाते हैं। As we know the preamble express the philosophy of the constitution. आपके सारे लाइन को मैंने यहाँ डाल दिया कि भाई philosophy of the constitution, key to the constitution. It means that the preamble is very much significant in Indian constitution. It can also said so that it is the part of the constitution, yet it was passed last in our constituent assembly so as to keep it in conformity of the other provisions of the constitution. Correct? तो आप इस तरह से, और उसके बाद बाकी इस टर्म को इस टर्म को वन लाइन में आप डिफाइन कर दीजिए Significance. अब आते हैं कुछ और मैटर जो कि काफ़ी लेफ्ट आउट रहा आप सारे लोगों के आंसर में। अब वो ये है कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडेबिलिटी की बात भी किया था, काफ़ी लोगों ने अमेंडेबिलिटी के बारे में लिखा है। अमेंडेबिलिटी मतलब होता है कि क्या ये अमेंड किया जा सकता है या नहीं, करेक्ट। तो यहाँ पे देखिए कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट, यहाँ दो ऑब्जेक्टिव मैं मीट कर रहा हूँ <laughs> कैसे preamble के Significance को मैं हाईलाइट कर रहा हूँ इसी पैरा में, और कैसे अमेंडेबिलिटी को भी मैं हाईलाइट कर रहा हूँ। Constitutional amendment of preamble also highlights its significance. कैसे? ये लाइन है, सिंपल लाइन है, इसमें कुछ भी नहीं है, ध्यान रखिएगा। First time in Re Berubari case the apex court held that it is not the part of the Indian constitution. मतलब कोई इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का preamble पार्ट है या नहीं है, ये अपने आप में ये Significance बता रहा है कि preamble कितना सिग्निफिकेंट है, कितना इंपॉर्टेंट है, करेक्ट। तो री बेरुबारी बोला कि नहीं भाई ये पार्ट नहीं है, तो इसका मतलब क्या हुआ कि अगर ये पार्ट नहीं है तो कैन नॉट बी अमेंडेड।
ये अमेंडेबिलिटी की बात भी हो रही है और Significance की बात भी हो रही है कि भाई सिग्निफिकेंट है तभी तो इसकी बात, अगर आप, आपके लिए ये Mains इंपॉर्टेंट नहीं है तो why you will get prepared it, right, या why you will prepare for Mains, है ना। Similarly if you are talking about preambles, if you are talking about the amendments, if you are altering amendments, it means that preamble is important for you, correct. Further यहाँ पे री बेरूबरी केस में बोला गया कि भाई ये पार्ट ही का ही पार्ट ही नहीं है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का, इसलिए अमेंडमेंट करने की जरूरत नहीं है, अमेंडमेंट नहीं किया जा सकता है। लेकिन केशवानंद भारती केस में क्या बोला गया भाई, नहीं, हमारा इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का पार्ट है ये Preamble, और जब ये पार्ट है तो इसे अमेंड भी किया जा सकता है, करेक्ट। तो यहाँ पे अमेंडेबिलिटी की बात, ये दोनों ही पॉइंट में अमेंडेबिलिटी की, इसको लास्ट पैरा में या लास्ट में आप लिख सकते हैं जहां अमेंडमेंट की बात कर रहे हैं, और साथ में दोनों चीज हाईलाइट हो रहा है कि Significance है। अब एक चीज ध्यान रखिएगा, इस क्वेश्चन का डिमांड है Significance, इंपॉर्टेंस ऑफ Preamble. तो आए दिन हर एक पैरा में कुछ ना कुछ चीज को कनेक्ट करने की कोशिश कीजिए। This is why our preamble become so much important, this is why our preamble is significant, right, in our respect. तो इस, इस तरह के लाइंस को आप हाईलाइट कीजिए बार बार, कनेक्टिविटी शो करता है। So in Kesavananda Bharati it was held that it is amendable, पहला चीज, फर्स्ट थिंग। सेकंड बोला गया कि भाई जब ये अमेंडेबल है तो जब बेसिक स्ट्रक्चर का कॉन्सेप्ट आया केशवानंद भारती केस में, तो सिमिलर चीज को यहाँ बताया गया कि बेसिक स्ट्रक्चर का बहुत सारा पार्ट जो है किसमें है, Preamble में है। जैसे sovereign, socialist, secular, democratic republic, ये सब जो है आज के डेट में देखिएगा कि बेसिक स्ट्रक्चर का पार्ट बन गया है। जब बेसिक स्ट्रक्चर को इंक्लूड करता है कोई भी चीज, मतलब preamble, it does not mean that it is very very important for us. So again preamble becomes important because it is having it the content of basic structure which has been declared by the court. तो sovereign, socialist, secular, democratic and republic जो टर्म है वो हमारे Preamble में है, जो अपने आप में in the course of time में सुप्रीम कोर्ट के द्वारा डिक्लेयर कर दिया गया कि भाई ये सब के सब बेसिक स्ट्रक्चर है, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का बेसिक स्ट्रक्चर है। ना ही इसे हटाया जा सकता है इस टर्म्स को अब, और ना ही इससे रिलेटेड जो प्रोविजंस है हमारे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में उसे अल्टर किया जा सकता है, जिसके आधार पे कि इसका मीनिंग ही कुछ चेंज हो जाए। ठीक है, अब इसी आधार पे फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट हुआ अब कॉन्स्टिट्यूशन में, जिसमें तीन वर्ड्स और जोड़ दिए गए, socialist, secular and integrity, socialist, secular and integrity, correct. तो ये तीन टर्म इस तरह से अगर आप देखेंगे इस पार्ट को हमने जो डील किया इसमें न केवल Significance बल्कि अमेंडेबिलिटी का भी चर्चा किया। तो मैं आप लोगों को बताना चाहता था कि इस पैरा के थ्रू कि अगर आप चाहें तो इस ढंग से यहाँ पे इंट्रोडक्शन करते हुए, लिखते हुए अपने सारे बीच मिडिल कंटेंट लगभग सबका अच्छा था, तो उस मिडिल कंटेंट को आप इसमें इंक्लूड करते चले जाइए और लास्ट में इस पैरा को ले जाइए और आपने जो अमेंडमेंट के बारे में लिखा है उससे मिलता जुलता आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं या इसी में सारा कुछ है तो आप आगे बढ़ सकते हैं, करेक्ट। अब यहाँ पे देखिएगा Significance का मेन पॉइंट्स जो है वो मैं हाईलाइट कर दे रहा हूँ आप लोगों के लिए, ताकि आपको लगे कि हाँ ये ये पॉइंट्स हैं। It was held though the preamble is not enforceable in the court, alright, isn't it? Yet in the case of ambiguity of interpretation of or having one more than one meaning of the same provision, इसमें कोर्ट के द्वारा ये भी रूल किया गया है कि अगर इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के किसी भी पार्ट का इंटरप्रिटेशन में या मीनिंग टेकन आउट करने में या मीनिंग अंडरस्टैंड करने में, कॉम्प्रिहेंड करने में अगर कंफ्यूजन होता है या मोर देन वन मीनिंग निकल रहा है, in that case we should take या we should refer the philosophies and objective and purpose of preamble. So again in this sense you will find that preamble becomes very much important in case of ambiguity of a particular provision, right? तो यहाँ पे देखिए क्या हो रहा है, कुछ लोगों ने, आप लोगों ने ये लिखा है preamble is not enforceable in the court. Preamble is not enforceable in the court, अगर सिंपली इतने लाइन को अगर हम लिखते हैं तो it is the feature of the preamble, ये फीचर है कि भाई ये जस्टिसेबल नहीं है, इसको कोर्ट में लागू नहीं किया जा सकता है, बट इसे हम कनेक्ट करेंगे, करेक्ट। दूसरा पॉइंट है देखिए, preamble significant in the following respect also. Source of power का आप लोगों ने लिखा भी है, यही चीज़ आप बॉडी में डाल दीजिएगा। मैं अलग से डील इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि अगर पॉइंट वाइज आप देखना चाहते हैं तो क्या-क्या पॉइंट निकलता है हमारे सारे रीडिंग से, आंसर से। It state the source of power enshrined in the constitution is vested with people, right? So people is most important and which is strictly written in our preamble. So preamble becomes important because it is giving the source of power for the whole state. Nature of state, आपको ये बात बोला ही कि आप लोग जैसे लिखे हैं बॉडी में, आप लोग लगभग सब लोगों का ये पार्ट अच्छा था, सॉवरेन सोशलिस्ट, इसमें थोड़ा थोड़ा डिफिनेशन दे दीजिए ताकि आपके वर्ड्स भी बढ़ें और एक एक लाइन में सॉवरेन को एक लाइन में, सोशलिस्ट को एक लाइन में, सेकुलर को एक लाइन में, डेमोक्रेटिक को एक लाइन में, रिपब्लिक को एक लाइन में, अपने आप पांच लाइन मतलब कि फिफ्टी वर्ड्स, और अगर फाइव फाइव वर्ड्स का भी है तो ट्वेंटी फाइव वर्ड्स, क्योंकि आपको तीन सौ से वर्ड में ज़्यादा नहीं लिखना है। तीन सौ साढ़े तीन सौ आपने लिख दिया और डायग्राम फ्लो चार्ट डाल दिया तो आपका पाँच पेज आराम से चला जाएगा और दैट इज़ सफिशियंट, क्योंकि दस पेज लिखना ज़रूरी नहीं होता है, टू द पॉइंट लिखना ज़रूरी होता है। उसी तरह से ऑब्जेक्टिव क्या बोलता है भाई कि it sets the sets the aim and aspiration of the people of India. तो एम एंड एस्पिरेशन कहाँ निहित है भाई, तो Preamble में है। उसी से रिलेटेड सारे प्रोविजंस आप देखिएगा फंडामेंटल राइट्स में, directive principle of state policy में दिया गया है। Objective, objective is sovereign, socialist, secular, democratic republic, ये ऑब्जेक्टिव ही है। एक तरफ नेचर भी बोल रहा है, दूसरा तरफ ऑब्जेक्टिव भी है। और ऑब्जेक्टिव क्यों है भाई, तो सेम चीज जो है चर्चा किया गया डिफरेंट डिफरेंट प्रोविजन के तौर पे, डिफरेंट डिफरेंट पार्ट्स एंड शेड्यूल में। And secure, to secure justice and liberty, equality and fraternity for all. So final goal is to have a welfare state.
and egalitarian society. तो ये क्या है, Significance बता रहा है। इट इज़ नॉन जस्टिसेबल, ये सेम चीज़ को आप यहाँ पे मैंने लिखा है, but can not be ignored but is the relevant part of the constitution in terms of reference in case of ambiguity. Same चीज़ को मैंने रिपीट किया यहाँ पे। तो अगर आप देखेंगे तो Significance का, और यही पार्ट, ये वाला जो पार्ट है या ये वाला पार्ट जो है, लगभग सभी लोगों ने लेफ्ट आउट कर दिया था अपने आंसर में, जो कि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट माना जाता है। कि Preamble क्या है भाई, तो पता है Preamble ऑब्जेक्टिव है, फिलोसफी है, मिरर है, की है, जो भी बोले, होरोस्कोप है, everything, but that is not the significance, that is the feature. लेकिन अगर उसी को हम इंटर कनेक्ट करते हैं जैसे हमने यहाँ पे किया है, as we know preamble express the philosophy of the constitution, as we know preamble is the key to the constitution, as we know the preamble is the horoscope of the constitution. अपने आप में ये सारे लाइन आपके स्टेटमेंट को कोट भी कर दिया गया और ये भी लाइटली बताया जा रहा है, जिससे कि ये बता दिया गया फीचर तो है ही, लेकिन हम इसे दूसरे सेंस में भी लिखते हैं कि preamble is very much important because different people and different scholar has given different importance. Okay, तो ये था हमारा Preamble के बारे में जो मेरा क्वेश्चन था, preamble is the significant part of the Indian constitution, discuss. तो ये चीज़ आप डिस्कस किए। सिमिलरली मैं कुछ सेकुलरिज्म पे क्वेश्चन पूछा था कि Preamble जो, Preamble जो है एम्बॉडीज करता है sovereign socialist secular democratic republic, तो what are the provisions to secure या to maintain secularism in our constitution. तो उसके लिए आप फंडामेंटल राइट्स की बात कर लीजिएगा, ठीक है, उसके बाद directive principle of state policy की डीपीएसपी जिसको बोलते हैं उसकी बात कर लीजिए, फिर आर्टिकल 25, 325 की बात कर लीजिए, कुछ ऐसे ऐसे प्रोविज़न या फंडामेंटल ड्यूटीज़ में दिया गया है, राइट। तो इन सब की बात करते हुए आप इसे हाईलाइट, हाँ ये जरूर है कि फंडामेंटल राइट्स में जो जो जैसे आर्टिकल 14 की में है तो आप एक लाइन में लिखिए, आर्टिकल 15 में या आर्टिकल 16 को एक साथ लिखिए कि इन दोनों ही सेक्शन में आर्टिकल में क्या कहा गया है कि भाई irrespective of religions, race, caste, sex जो है वहाँ पे अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड किया जाएगा, चाहे जॉब में, चाहे इक्वल अपॉर्चुनिटी रखा जाएगा या अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड किया जाएगा। तो आप 15-16 को एक साथ में मिला के भी लिख सकते हैं। इसी तरह से आप आर्टिकल 25 है, आर्टिकल 28, 29, 26 भी है, 27 भी है, 28 भी है, 30 तक आप इस तरह से आप लिख सकते हैं कि भाई यहाँ पे जैसे 30 है, आर्टिकल 29 30 है, अब वहाँ पे क्या बोलता है कि माइनॉरिटीज़ को सिक्योर करने के लिए आर्टिकल 29 30 दिया गया है। वहाँ पे सेकुलरिज्म है कि भाई किसी भी तरह का, किसी भी धर्म से है, को, कोई भी धर्म से बिलोंग करता हो, वहाँ पे लिंग्विस्टिक माइनॉरिटीज़, रिलीजियस माइनॉरिटीज़ की बात होती है।
राइट। जबकि डायरेक्टली कहीं नहीं लिखा हुआ है, किसी कहीं भी कॉन्स्टिट्यूशन में कहीं भी माइनॉरिटीज़ की बात नहीं होती है, मतलब रिलीजियस माइनॉरिटीज़ की बात, लेकिन लिंग्विस्टिक एंड रिलीजियस माइनॉरिटीज़ की बात इनडायरेक्टली मिलता है आर्टिकल 29 एंड 30 पढ़ेंगे तब, राइट। तो वहाँ पे उसे भी प्रोटेक्ट किया जा रहा है। इसका मतलब क्या हो कि यहाँ पे secularism means neutrality of religion, secularism means does not, बहुत लोगों ने लिखा है secularism means separation of a state from religion, नहीं, सेपरेशन नहीं, धर्म से कनेक्टेड डिसकनेक्टेड नहीं होता है, ये ध्यान रखिएगा, धर्म से डिसकनेक्टेड नहीं होता है। Secularism means neutrality in religion, कि भाई न्यूट्रल है स्टेट, वो फेवर करेगा तो सारे धर्म को, अगर नहीं फेवर किया तो किसी धर्म को भी नहीं, बट नॉट सेपरेशन। कुछ लोगों ने टर्म लिखा है जो कि मैं आपको यहाँ पे हाईलाइट कर रहा हूँ, इसलिए ध्यान रखिएगा। ओके गाइस, तो मैं इतना ही से कहूँगा। अब आगे एक और क्वेश्चन लेके आऊँगा मैं, जो कि 1857 पे मैंने क्वेश्चन पूछा था और 1905 पे, तो 1857 के रिस्पेक्ट में मैं आपके सामने कुछ प्रेजेंट करूँगा अगले वीडियो में। Okay guys, so thank you very much and keep on writing. आप लोग अपना आंसर लिखना मत भूलिए और हमेशा फीडबैक लेते रहिए। आप क्वेश्चन भेजते, क्वेश्चन मैं भेजूंगा, आंसर आप लिखते रहिए। Okay, thank you.